दोस्तों पिनेकल पब्लिकेशन की maths formula book का फ़र्स्ट एडिशन अवेलेबल हो चुका है मार्केट में। इसमें हमें अर्थमेटिक के साथ एडवांस मैथ के फॉर्मूलाज दिए गए हैं, जो आदित्य रंजन सर ने सबसे पहले formula book लॉन्च करी थी। देखते ही देखते आप देख सकते हैं किस तरह से राकेश यादव सर, उसके बाद गगन प्रताप सर और अब पिनेकल की भी formula book आ चुकी है। दोस्तों, ये बुक बहुत ही इंटरेस्टिंग रहने वाली है क्योंकि ये बुक में हमें 187 पेजेस दिए गए हैं और इस बुक का एमआरपी 260 रहेगा। आज इस बुक के बारे में हम कंप्लीट डिटेल में बात करेंगे, जो कि है पिनेकल पब्लिकेशन की maths formula book. दोस्तों, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि सबसे पहले आदित्य रंजन सर ने ही formula book निकाल ली थी मैथ की और इसका एमआरपी अब 300 हो चुका है और इसके पेजेस बहुत ज़्यादा हो चुके हैं। आप देख सकते हैं जो ये formula book है मैथ की आदित्य रंजन सर की, इसके 309 पेजेस हैं। तो बहुत सारे स्टूडेंट्स का यही कहना है कि जब एग्जाम नियर होता है तो उनको इतनी बड़ी बुक में से इतने ज़्यादा डिटेल में पढ़ना पॉसिबल नहीं हो पाता है। तो अभी भी जो स्टूडेंट्स हैं बहुत सारे, वो डेढ़ सौ रुपये वाली जो आदित्य रंजन सर की सौ पेजेस की formula book आती थी उसकी डिमांड करते हैं। तो उस बुक में जबकि हमें सिर्फ फॉर्मूलाज दिए गए थे लेकिन एग्जाम्पल्स नहीं दिए गए थे। ये पिनेकल की जो बुक रहेगी आपकी, आप देख सकते हैं class notes, concepts, formulas, short tricks, smart methods, साथ ही मेन और इंपॉर्टेंट थिंग है एग्जाम होल Approach. आपको हर एक एग्जाम्पल दिया गया है जो कि प्रीवियस ईयर बेस्ड है, मेंशन किया गया है कि वो क्वेश्चन किस एग्जाम में आ चुके हैं और सीधा इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल्स ही दिए गए हैं। कंसेप्ट ज़्यादा डिटेल में नहीं दिया गया। 187 पेजेस में इस बुक में हमें सिर्फ पॉइंट टू पॉइंट फॉर्मूलाज के साथ साथ टाइप वाइज हर एक क्वेश्चंस को दिया गया है। तो इस वीडियो में हम डिटेल में बात करेंगे, एकदम पेज टू पेज ऑलमोस्ट सभी चैप्टर्स के बारे में बात करेंगे जो कि पिनेकल पब्लिकेशन ने इस बुक में, formula book में कवर किए हैं। दोस्तों, साथ ही गगन प्रताप सर की formula book की भी वीडियो आप देख चुके होंगे इसी चैनल पर, और राकेश यादव सर की formula book भी बहुत टाइम से अवेलेबल है जो कि एक बाईलैंग्वेज बुक है। ये बुक भी डेफिनेटली आपके लिए यूजफुल रहेगी, वो इसलिए क्योंकि देखिए इस बुक में भी आपको ज़्यादा पेजेस देखने को नहीं मिलेंगे, ओनली 172 पेजेस हैं। बट एग्जाम के अगर आप नियर हैं तो आपको इन दोनों में से ही कोई एक बुक लेनी चाहिए। लेकिन अगर आप बिल्कुल बेसिक से और स्टार्टिंग से प्रिपरेशन कर रहे हैं और आपके पास इनफ टाइम है, तब आप आदित्य रंजन सर की ये सेकंड एडिशन formula book ले सकते हैं। तो दोस्तों, ये आदित्य रंजन सर की और formula book और राकेश यादव सर की बुक के बारे में मैं ऑलरेडी वीडियोस बना चुका हूँ, वो आपने देख ही ली होंगी। अब हम बात करेंगे जो नई बुक आई है पिनेकल पब्लिकेशन की maths formula book. तो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Unbox The Book YouTube channel की एक और नई वीडियो में। दोस्तों, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, क्योंकि इसी चैनल पर आपको लेटेस्ट बुक्स की अपडेट मिलती है। साथ ही दोस्तों, गगन प्रताप सर की रीजनिंग कंसेप्ट किंग बुक भी आ चुकी है। बहुत स्टूडेंट्स का डिमांड आ रही है कि इस बुक की वीडियो बनाओ, तो आपको बस एक दो दिन में इस बुक की वीडियो भी मिल जाएगी जिसमें हमें रीजनिंग के बारे में गगन प्रताप सर ने बता रखा है। और हाँ, अब गगन प्रताप सर रीजनिंग भी पढ़ाने वाले हैं।
तो दोस्तों, इस पिनेकल पब्लिकेशन की बुक की खास बात मैंने आपको बता ही दी है कि इसमें हमें फॉर्मूलाज और बेसिक कंसेप्ट दिया गया है, साथ ही एग्जाम हॉल की मेन अप्रोच दी गई है और कैलकुलेशन ट्रिक्स भी दी गई हैं। इंडेक्स की अगर आप, मैं आपके साथ बात करूँ तो आप देख सकते हैं दोस्तों कि इस बुक में हमें ज्योमेट्री, मेंसुरेशन जो कि हमारा एडवांस मैथ स्टार्ट है और उसका नंबर सिस्टम, एच और साथ ही APGP, simplification, algebra, surds indices, polynomials and quadratic equations, trigonometry, height and distance, coordinate geometry, permutation and combination, probability, mean, median, mode दिया गया है। इसके बाद हमारा जो अर्थमेटिक टॉपिक है उसके अंदर आप देख रहे हैं ratio and proportion, percentage, P and L, discount, partnership, simple interest, compound interest, instalment, mixture, average, time and work, pipe, speed and distance, boat and stream, train, linear race, circular race. और इसके बाद हमें कैलकुलेशन मैथ दिया गया है जो कि एक है वैदिक math, square root and cube roots के बारे में बता रखा है और नंबर सीरीज के बारे में भी बता रखा है। दोस्तों, ये जो पिनेकल पब्लिकेशन की बुक है ये आपकी इंग्लिश मीडियम का एमआरपी 260 रहेगा और हिंदी मीडियम का, का एमआरपी 250 रुपीज़ रहेगा। इन दोनों बुक्स में किसी बुक को आप मुझे टेलीग्राम Unbox The Book पर मैसेज करके भी परचेज कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, अब स्टार्ट करते हैं इंपॉर्टेंट बात के बारे में जो कि है इस बुक की। चलिए दोस्तों, सीधा हम अर्थमेटिक चैप्टर को ही देखेंगे क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट सिर्फ अर्थमेटिक को ही मेनली जानना चाहते हैं। तो चलिए रेशियो एंड प्रोपोर्शन पेज पर चलते हैं। दोस्तों 105 पेज पर हमें दिया गया है रेशियो एंड प्रोपोर्शन चैप्टर। आप देख सकते हैं पहले हमें रेशियो के बेसिक बता रखे हैं, उसके बाद types of ratio, mix ratio क्या होती है, duplicate ratio, sub duplicate ratio, triplicate ratio. आप देख सकते हैं triplicate ratio of X ratio Y will be X की क्यूब रेशियो वाई की क्यूब। इसी तरह से हमें इनवर्स रेशियो, कंपाउंड रेशियो, ये सब कुछ बता रखा है। इसके बाद हमारा प्रोपोर्शन शुरू हो जाता है और उसके सम रिजल्ट्स दिए गए हैं। अब अगर मैं आपके साथ बात करूँ, ये देखिए जो एग्जाम्पल हमें दिए गए हैं, चाहे ये एग्जाम्पल दिया गया है, जैसे ही हमारा ये टाइप्स ऑफ प्रोपोर्शन शुरू हुआ जो कि डायरेक्ट और इनवर्स प्रोपोर्शन था, इसके अंडर जैसे ही हमें एग्जाम्पल देखने को मिला, इसमें आप देख सकते हैं एसएससी सीजीएल 5/12/2022 को सेकंड शिफ्ट में आया हुआ क्वेश्चन था ये। इसी तरह से जैसे ही हमारा सम रिजल्ट्स निकले, उसके बाद एक और एग्जाम्पल है, उधर भी आप देख सकते हैं आरआरबी एनटीपीसी सीबीटी 1 इवनिंग शिफ्ट में आया हुआ क्वेश्चन है। तो मतलब आपको जितने भी एग्जाम्पल्स देखने को मिलेंगे वो आपको बेसिक ही दिए गए हैं और जितने भी एग्जाम्पल्स हैं दोस्तों आप देख सकते हैं, ये देखिए इसके बाद हमारा मीन प्रोपोर्शन शुरू हो गया और उसका एग्जाम्पल दिया गया है जो कि हमारा सिलेक्शन पोस्ट 27 जून 2023 को आया हुआ है। The mean proportion between this and this is, उसको एक्सप्लेन करके दिया गया है। इसी तरह से थर्ड प्रोपोर्शन ऑफ 15 एंड 120 is, उसके बारे में भी हमें एग्जाम्पल के साथ दिया गया। तो जितने भी ये क्वेश्चंस आप देख रहे हैं S S C M T S, S S C C H S L, मतलब ये आपके totally previous year papers based हैं। जैसे ही आपका कंसेप्ट खत्म होता है दो पेजेस में रेशियो चैप्टर का आपके टाइप शुरू हो जाती है। जब पहले हमें टाइप 1 दी गई है जिसके अंडर लिखा हुआ है व्हेन 2 और 3 रेशियोज आर गिवन, उसके बाद पार्ट बी में when more than 3 ratios are given. इसी तरह से टाइप 2 शुरू हो गई हमारी, उसके बाद टाइप 3, ये आप टाइप देख रहे हैं जो कि रेशियो चैप्टर की है। उसके बाद type 4 based on coins, type 6 income and expenditure, type 5 है एडिशन एंड सब्सट्रैक्शन, ये हमारा फ़र्स्ट चैप्टर जो कि रेशो था, आप देख सकते हैं शॉर्ट में ही फिनिश हो चुका है, आपको ज़्यादा डिटेल में टॉपिक नहीं दिया गया है। इसके बाद हमारा परसेंटेज चैप्टर दिया है मतलब ये आपके जो मेन एग्ज़ाम होते हैं, उनके आप नियर बाय हो अगर आप और क्विक रिवीजन करना चाहते हो फॉर्मूलाज की तो उसके लिए ये बुक अब तक की बेस्ट लगी मुझे। अब मैं अगर आपके साथ परसेंटेज की बात करूँ तो आप ये दे, समझना देखिए कि एग्जाम्पल 20 परसेंट मीन मतलब 20 परसेंट का क्या मतलब होता है इससे स्टार्ट करते हुए बिल्कुल बेसिक से हमें बताया गया है और उसके बाद हमें 20 परसेंट को आप वन अपॉइंट फाइव या फिर equal to point two five point two भी लिख सकते हो। तो point two of a number is same as twenty percent तो मतलब आप समझ सकते हो कि इस formula book में आपको बिल्कुल किस तरह बेसिक से सब कुछ बताया गया है। इसके बाद हमारा इंपॉर्टेंट कंसेप्ट शुरू हो जाता है, जिसके अंदर लिखा गया फाइनल वैल्यू जिसके अंदर हमें परसेंटेज चेंज दिया गया, जो कि final value minus initial value upon initial value into hundred ये हमें एक फॉर्मूला की फॉर्म में बताया गया। इसके बाद हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक शुरू होता है सक्सेसिव परसेंटेज चेंज अब अगर मैं आपके साथ बात करूँ, ये देखिए if A is equal to B B is equal to C then effective percentage change उसका फॉर्मूला आपको दिया गया। उसके बाद हमें important fractions and their equivalent percentage जो कि आपने ऑलमोस्ट और भी बुक्स में देखी थी। राकेश यादव सर की formula book में भी ये जो परसेंटेज की फॉर्म्स हैं, ये तो आपको डेफिनेटली पता होनी चाहिए, साथ ही उसकी डेसिमल फॉर्म भी दी गई है। इसके बाद जो हमारे सम इंपॉर्टेंट पॉइंट शुरू हो जाते हैं, जो कि एक, दो, आप देख सकते हैं, चार, पाँच, छः, सात, आपको जो आपकी टाइप शुरू है उससे पहले टाइप्स ऑफ़ क्वेश्चन से पहले आपको कम से कम 10 के आसपास हर एक चैप्टर के फॉर्म्स दी गई हैं, जिससे आप समझ सकते हैं कि किस फॉर्म्स के क्वेश्चंस एग्जाम्स में आते हैं। ठीक है दोस्तों, अगर मैं बात करूँ increasing a number by 35 percent तो आप देख सकते हैं कोई भी नंबर अगर 35 परसेंट इंक्रीज किया गया है तो 35 percent means 35 upon 100 therefore adding 35 to the original value of 100 कितने बेसिक से आप समझ सकते हैं इस बात को एक्सप्लेन किया गया है। इसके बाद जो हमें क्वेश्चन दिया गया है इसी मेथड से रिलेटेड, इसी पॉइंट से रिलेटेड, वो आप देख सकते हैं R R B A L P tier two में आया हुआ है, जो कि 23 जनवरी 2019 में हुआ था, को एग्जाम के में आया था। A number after increasing by 36 becomes equal to its 109 percent, then what is that number. ठीक है, ये हमसे पूछा। इंक्रीज इन परसेंटेज कितना हुआ है, 9 परसेंट, और जो नंबर इंक्रीज हुआ है वो है 36, तो 9 percent is equal to 36 let करके उसके बाद 100 percent is equal to 36 upon में 9 इंटू हंड्रेड करके हमें 400 वो क्या आ गई जो कि वो नंबर है। What is that number पूछा तो वो नंबर आ चुका है हमारा। इसी तरह से जो सेकंड पॉइंट दिया गया decreasing a number by 42 percent, forty two percent का पहले तो हमें मतलब पता होना चाहिए forty two upon one hundred, therefore decreasing forty two from the original value. सौ में से 42 माइनस करके उसके अपॉन 100 किया हमने, 58 अपॉन 100, इसको रेशियो की फॉर्म में लिख लिया। तो इसी तरह से इसका एक एग्जांपल दिया है जो कि हमारा RRB NTPC CBT one exam में आया था। A number when decrease by twenty two one upon two becomes two hundred seventeen the number is. तो twenty two one upon two percent is equal to nine upon forty होता है। इनिशियल हमारा था फोर्टी और फाइनल है थर्टी वन, तो थर्टी वन की जो वैल्यू है वो हो गई टू हंड्रेड एंड सेवनटीन, क्योंकि ये बन जाता है twenty two one upon two बन जाता है टू हंड्रेड एंड सेवनटीन। इसको इस फॉर्म में निकाल के, और अगर आप बिल्कुल बेसिक से ही समझना चाहते हैं और उसके बाद हमें बेसिक से फिर हाई लेवल के ऊपर डायरेक्ट शिफ्ट किया गया, इस टाइप में इस बुक में हमें सब कुछ एक्सप्लेन करके दिया गया है। तो इसी तरह से आप ये देख सकते हैं। अगर मैं आपको सो इस दोस्तों अगर मैं इस एग्जांपल के बारे में बात करूं, if hundred is increased by twenty five percent then to return to the original value we must decrease it by twenty percent as shown. ठीक है, तो अगर आपका 125% इंक्रीज कर दिया गया है तो उसको सेम उसी पोजीशन पर लाने के लिए आपको 25% भी डिक्रीज करना पड़ेगा। तो इफ ये जो आपने ये एग्जांपल देखा है वो थर्ड पॉइंट के अंदर था, जो कि है हमारा if any quantity is increase by X percent then to return to the original value we must decrease it by X upon hundred plus X into hundred percent. तो मतलब बिल्कुल बेसिक कंसेप्ट के साथ आप देख सकते हैं इस बुक में हमें समझाया गया है। इसके बाद हमारे इलेक्शन बेस्ड आ जाते हैं कि कितने वोट किसको मिले और कितने परसेंटेज की फॉर्म में मिले, वो सभी क्वेश्चंस आ जाते हैं, जो कि आप देख सकते हैं एसएससी सीजीएल 2022 में आया हुआ क्वेश्चंस है। इसी तरह से कमीशन बेस्ड क्वेश्चंस भी हैं और वेन डायग्राम बेस्ड और एग्जामिनेशन बेस्ड तो हैं ही कि Anita score 35% marks and failed by 16 marks, इस टाइप के क्वेश्चंस आपके अच्छे से कवर हो जाएंगे। इसके बाद अगर नेक्स्ट चैप्टर की आप के साथ मैं बात करूँ तो प्रॉफिट एंड लॉस चैप्टर है हमारा। आप देख सकते हैं प्रॉफिट एंड लॉस चैप्टर के अंडर ये देखिए selling price greater than cost price होगा तो profit, selling price equal to cost price होगा तो नो प्रॉफिट नो लॉस। इसी तरह से जब लॉस होएगा कॉस्ट प्राइस ज़्यादा होगा। इसी तरह से प्रॉफिट परसेंटेज बताई गई है कैसे निकालनी है और लॉस परसेंटेज बताई गई है। इसके बाद हमारा टाइप वन शुरू हो गया, when an item is sold at profit, तो मतलब अगर प्रॉफिट दस परसेंट का हुआ तो वन अपॉइंट टेन करते हुए कॉस्ट प्राइस हमारा दस है, cost price plus profit is equal to selling price हो गया, मतलब हमारा सेलिंग प्राइस कितना आ गया ग्यारह। इसी तरह से अगर लॉस हुआ है तो वो CP minus loss is equal to SP, तो हमारा एसपी आ गया नाइन क्योंकि हम एक लॉस में हैं। उसके बाद इसी टाइप के एग्जाम्पल दिए गए। प्रॉफिट एंड लॉस चैप्टर में जो हमें एग्जाम्पल्स दिए गए हैं उसको जरूर समझना आप। तो दोस्तों आप देख सकते हैं the cost price of an article is five thousand, what should be the selling price of article be so that a profit of twenty five percent is earned. ये आपका आरआरसी ग्रुप डी नौ नौ दो हजार बाईस को आया हुआ क्वेश्चन है। तो अब आप एग्जांपल देखना, selling price on twenty five percent profit five thousand into one twenty five upon hundred, क्योंकि ट्वेंटी फाइव परसेंट का प्रॉफिट हुआ है। लेकिन आपको इसको इस तरह से सोल्व नहीं करना है क्योंकि आपको इसको काटने में बहुत टाइम लग जाएगा।
इसके साथ ही पिनेकल पब्लिकेशन ने इस बुक में हमें क्या इंपॉर्टेंट चीज़ दी है, वो है एग्ज़ाम हॉल अप्रोच। आप देख सकते हैं प्रॉफिट अगर 25 परसेंट है तो 25 अपॉन हंड्रेड, उसके बाद वन अपॉन में फोर हो गया प्रॉफिट अपॉन सीपी। इसको आप इस फॉर्म में भी लिख सकते हैं कि फाइव हो गया एसपी और कॉस्ट प्राइस हमारा फोर है और वन का प्रॉफिट है तो सेलिंग प्राइस आ गया सिक्स टू फाइव ज़ीरो और कॉस्ट प्राइस हो गया फाइव थाउज़ेंड। तो मतलब ये बिल्कुल बेसिक कंसेप्ट के साथ आपको जो कि शॉर्ट ट्रिक्स हम कह सकते हैं एग्जामिनेशन होल अप्रोच दी गई है हर एक चैप्टर में। इसी तरह से दोस्तों आपको ये सभी क्वेश्चंस दिए गए हैं। देखिए इसका डिस्काउंट आ जाता है, cost price, selling price, market price. अगर मार्केट प्राइस से कम होगा तो डिस्काउंट होगा, अगर कॉस्ट प्राइस ज़्यादा होगा तो सेलिंग प्राइस ज़्यादा होगा तो प्रॉफिट होगा, सेलिंग प्राइस कम होगा तो डिस्काउंट होगा। इसी तरह से हमें मार्केट प्राइस बिल्कुल बेसिक के साथ आपको टाइप के मैथ्स और एक दो चैप्टर एक दो पेजेस में ही कवर किए गए हैं ये चैप्टर्स। इसी तरह से हमें सिंपल इंटरेस्ट आप देख सकते हैं, the simple interest on eight thousand at ten percent per annum is in six years. तो एम टी एस में आया हुआ क्वेश्चन है ये, तो आप देख सकते हैं इसी एग्जाम होल अप्रोच के साथ हर एक क्वेश्चन आपको दिया गया है और मतलब दो तीन दो तीन पेजेस में ही दिया गया है, ज़्यादा आपको डिटेल पढ़ने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि formula book को उसी को ही पढ़ना चाहिए जो कि एक बार परफेक्ट हो चुका है मैथ में। एंड में रिवीजन के लिए ये बुक तो आपके लिए बेस्ट रहने वाली है। साथ ही दोस्तों गगन प्रताप सर की ये रेलवे गणित बुक भी आ चुकी है मार्केट में, जो कि चार हज़ार plus original chapter wise previous year questions आप देख सकते हैं इस बुक में दिए गए हैं। और इस बुक का एम आर पी साढ़े तीन सौ रुपीज़ है। और अगर मैं इंडेक्स की बात करूँ तो वही चैप्टर्स कवर कर रही है ये बुक, मैथ के सभी चैप्टर्स कवर कर रही है। और ये देखिए आप किस तरह से, जो कि प्रीवियस ईयर बेस्ड है, जैसा कि मैंने आपको आदित्य रंजन सर की भी बुक के बारे में, आरपीएफ वॉरियर बुक के बारे में ऑलरेडी वीडियो डाल चुका हूं मैं। ये देखिए आरआरबी ग्रुप डी में, ग्रुप डी 2022 में, तो ये बुक की वीडियो कंप्लीट वीडियो के बारे में और किस तरह की एक्सप्लेनेशन है हम बाद में बात करेंगे। आज के लिए इस वीडियो में इतना ही कि हमने पिनेकल पब्लिकेशन की इस बुक के बारे में समझा। और अगर आप किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, किसी भी बुक के बारे में जानना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, कमेंट करके जरूर बताना और साथ ही टेलीग्राम Unbox The Books को जरूर ज्वाइन कर लेना। वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपको वीडियो कैसी लगी ये भी मुझे ज़रूर बताना।